नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल कुमार INFOSHIKSHA Channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम बात करने चल रहे हैं फरवरी महीने के कुछ महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स पे, जो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए दोस्तों बात करते हैं स्पेनिश पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल टूर्नामेंट, ये कहाँ पे आयोजित किया गया, इस स्थान को पहले याद कर लीजिएगा। स्पेन के विक्टोरिया गस्तिज में आयोजित किया गया। तो ये प्लेस आप नोट कर लीजिए। भारतीय टीम ने 4 स्वर्ण पदक सहित 18 पदक जीते हैं। प्रमोद भगत और सुकांत कदम ने पुरुष युगल में स्वर्ण पदक जीता। तरुण ने सुकांत कदम को हराकर स्वर्ण पदक जीता। एकल में भगत ने रजत पदक जीता और ये वहीं पे सुहास एल वाई ने पुरुष एकल एस एल फोर में कांस्य पदक जीता। तो दोस्तों सुहास एल वाई का नाम बहुत ही फेमस है। इनका नाम आप जानते ही हैं कि नोएडा में ये डीएम के पद पे हैं और इन्होंने इससे पहले भी पदक जीत चुके हैं। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट पे हम चर्चा करते हैं फीफा अवार्ड 2022 के बारे में। तो दोस्तों ये प्रदान किया गया कब? 27 फरवरी 2023 को। तो है 2022 का, लेकिन दिया गया है 2023 में। तो यह अवार्ड 27 फरवरी 2023 को पेरिस गाला में दिया गया। अर्जेंटीना के कप्तान लियोनल मेसी ने पुरुष वर्ग में बेस्ट फुटबॉलर का अवार्ड जीता है। तो नाम ये याद रखिएगा, लियोनल मेसी। इसके बाद है नेक्स्ट पुरस्कार है दोस्तों, और जो अन्य पुरस्कार हैं उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी कौन है? लियोनल मेसी हैं। सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी कौन है? एलेक्सिया पुटेलस हैं। सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष कोच किसको चुना गया है? लियोनल स्कालोनी को। सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला कोच किसको चुना गया है दोस्तों? सरीना विगमैन को। तो फीफा फेयर प्ले अवार्ड किसको दिया गया है? <clears throat> लुका लोच सवीली को। सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष गोलकीपर कौन है दोस्तों? एमिलियानो मार्टिनेज। सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला गोलकीपर कौन है? मैरी एर्प्स। तो ये कुछ पुरस्कार हैं जो फीफा अवार्ड 2022 के लिए 2023 में दिया गया है, इनको आप याद रखिए। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट पे हम चर्चा करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? वाइस एडमिरल दिनेश त्रिपाठी, ये पश्चिमी नौसेना कमान के प्रमुख बनाए गए हैं। तो पश्चिमी नौसेना कमान के प्रमुख बनाए गए हैं। ये flag officer commanding in chief के रूप में कार्यभार ग्रहण किया। तो किस रूप में, आप ये पॉइंट नोट कीजिए। इन्होंने वाइस एडमिरल अजेंद्र बहादुर सिंह का स्थान लिया है। तो किसका प्लेस इन्होंने लिया? अजेंद्र बहादुर सिंह। पश्चिमी नौसेना कमान की स्थापना कब हुई है दोस्तों? 1968 में। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में। तो ये पॉइंट याद रखिए। आइए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट पे चर्चा करते हैं कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस यह 28 फरवरी को मनाया जाता है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। 28 फरवरी दो उन्नीस सौ अट्ठाईस को भौतिक विज्ञानी सीवी रमन द्वारा रमन प्रभाव की खोज की गई है। तो खोज की गई थी। इसके लिए सीवी रमन को 1930 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। तो प्रथम राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया गया था? 1987 से इसकी शुरुआत मनाने की हुई है दोस्तों। तो नेक्स्ट पॉइंट पे आइए चर्चा करते हैं दोस्तों। क्रायोजेनिक इंजन CE-20। इसरो ने क्रायोजेनिक इंजन CE-20 का सफल परीक्षण किया है। तो ये याद रखिएगा कि क्रायोजेनिक इंजन का नाम क्या है? CE-20 है। यह चंद्रयान मिशन 3 के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और ऐसे ही अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए, जिससे जो भी वीडियो अपलोड करें उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए दोस्तों।